Bansal classes.
So hello students, मैं आपका समीर सर आज आपके सामने फिर JEE main 2023 अप्रैल अटेम्प्ट का एक बहुत ही शानदार सवाल लेके आया हूँ। और you know ये मेरा पांचवा सेशन है indefinite integration में और एक्चुअली में तो ये सवाल जो था वो डेफिनेट इंटीग्रल में था, the value of definite integral, but मैंने अभी लिमिट्स हटा दी हैं और आपको उसको इनडेफिनेट बना के दे रहा हूँ मैं ये सवाल 11/4/2023 में indefinite integration पे। You know, जैसा कि मैंने अपने पहले चार लेक्चर्स में बच्चों आप लोगों को समझाया और मैं बार-बार ये बातें इसलिए बोल रहा हूँ कि जितनी दफ़े आप मेरा ये वीडियो देखोगे आपके दिमाग में ये सेट हो जाएगा कि indefinite integration से आसान कोई चैप्टर नहीं है। और जब इसका इंडेफिनिट बेस्ड कोई सवाल आता है डेफिनेट इंटीग्रल में जो प्रॉपर्टीज़ का हिस्सा नहीं होता है, you know substitution से करके, और फिर हो सकता है अगर आप मुझसे बोलेंगे सर एक बढ़िया सवाल, आप एक प्रोफेसर और आपको एक बहुत बढ़िया सवाल बनाना है indefinite integration का JEE के लिए, तो मैं उसमें ये दोनों टेक्निक का संगम लूंगा। आपको भी पता है substitution and then by parts, और कुछ ऐसा सवाल लूंगा कि सब्सटीट्यूशन लग के you know उसके बाद बाई पार्ट्स लगे। तो हम जब पढ़ते थे you know मैंने अपनी तैयारी 97 में करी थी iit के लिए, तो जब हम पढ़ते थे तो हमें वो सब बातें हमें याद रहती हैं। हमें सर बोलते थे यार सवाल की शक्ल सूरत हल्की बनाने की कोशिश करो, ठीक है एक integration है उसमें हो सकता है बाई पार्ट्स लग रहा हो, लेकिन अगर आप सब्सटीट्यूशन करके उसको बहुत आसानी से बना सकते हैं तो, तो it is considered to be you know good attempt. Complicated ना करें सवाल को। जैसे you know integration में बाई पार्ट्स बच्चे पूछते हैं कि कब कब लगता है, तो पहला तो मैं उनको बोलता हूँ बेटा दो अलग-अलग नेचर के अगर फंक्शन हैं और उसमें सब्सटीट्यूशन नहीं लग पा रहा, भाई दो अलग-अलग नेचर के फंक्शन, ऐसा तो मैं नहीं बोलूँगा कि आपके पास कुछ ऐसा आ जाए कि भाई दो फंक्शन हो तब बाई पार्ट सकता है, ये गलत है कहना, क्योंकि tan x into sec square x d x लिखा है तो ये तो डायरेक्ट सब्सटीट्यूशन का सवाल है ना। तो अगर दो अलग-अलग नेचर के फंक्शन है, क्योंकि इस फंक्शन में पूरे you know ये, ये जितने भी तरह के फंक्शंस आप लोगों ने देखे हैं, you know ये जिस वर्ड को हम फॉलो करते हैं that is आईलेट, ये सबको मालूम है। I stands for inverse trigonometric function, L stands for logarithmic function, A stands for algebraic function, T stands for trigonometric function and E stands for exponential function. ये सबको पता है और यही फंक्शन का क्लासिफिकेशन है। ये सबसे बड़ी कैटेगरी कहलाते हैं एक ही एल्जेब्रिक फंक्शन, और जो फंक्शंस एल्जेब्रिक नहीं होते हैं, मतलब ये सारे इनवर्स, लॉगरिथमिक, ट्रिग्नोमेट्रिक, एक्सपोनेंशियल, इनका एक स्टैंडर्ड नेम दिया गया है, है ना। जो मैं क्लास में पूछता हूँ और 99% बच्चे नहीं बता पाते हैं कि functions which are not algebraic are called what. और उसमें कोई खास बात नहीं है, क्योंकि कोई iit के पेपर में ये थोड़ी आना कि functions which are not algebraic are called what. Algebraic functions क्या होते हैं कई बार बच्चे ये नहीं बता पाते हैं। एल्जेब्रिक फंक्शंस पॉलिनॉमियल से ही कंस्ट्रक्ट होते हैं और फिर उसमें square root, cube root, fourth root, fifth root जो भी आपको लगाना है वो आप लगा सकते हैं एल्जेब्रिक ऑपरेशंस के साथ, such as addition, subtraction, multiplication, division. खैर एनीवेज मैं उस थ्योरी के जाने के मूड में नहीं हूँ, मैं जो बताने के जो भूमिका बांधने आया हूँ कि अगर दो अलग अलग नेचर के फंक्शन हैं तो हो सकता है, हो सर अलग अलग नेचर, आप बोलो कि सर अगर एक लॉगरिथमिक है और एक ट्रिग्नोमेट्रिक है तो क्या बाई पार्ट्स लगेगा? नहीं नहीं, हमारे सोचने का तरीका जो मैंने आपको पहले भी बताया था, नहीं, पहला थॉट किस पे जाना चाहिए बच्चों, बोलो किस पे जाना चाहिए पहला थॉट? सर हमारा पहला थॉट जाएगा क्या ये सवाल सब्स्टिट्यूशन से हो सकता है कि नहीं, क्योंकि अगर मैंने आपको ऐसे लिख के दिया L N of, you know, L N of sec x plus tan x, ये हमारा लॉगरिथमिक फंक्शन है, ये लॉगरिथमिक फंक्शन है, और इसको मैं मल्टीप्लाई कर देता हूं सेक एक्स से। किससे मल्टीप्लाई कर देता हूं? सेक एक्स से। तो ये थोड़ी कि आप बाई पार्ट्स लगाने बैठ जाओगे, सोचेंगे बाई पार्ट्स पे, बट बाद में अपने आप से पूछिए, चलिए पूछिए क्या ये सवाल सब्स्टिट्यूशन से हो सकता है, और अगर हो सकता है तो क्या इसका डेरिवेटिव ये है, क्या इनमें से किसी टर्म का डेरिवेटिव है, और अगर है तो ना प्रॉब्लम इज सॉल्व ना। सेक एक्स का डेरिवेटिव बोलो क्या होता है, तो वहां से आवाज आई जो मुझे सुनाई दे रही है कि सेक एक्स का डेरिवेटिव तो sir sec x tan x होता है, जो नहीं लिखा है। ठीक है बेटा, अब इस पूरी चीज का डेरिवेटिव बोलिए क्या होता है सर? इसका डेरिवेटिव सर, अरे sir L N sec x plus tan one upon sec x plus tan x into chain rule से sec x tan x plus sec square x, sec x common आएगा, कट जाएगा सेक एक्स, क्योंकि आप लोग को इंटीग्रल सेक एक्स पता है, L N of sec x plus tan x, तो इसका डेरिवेटिव और सर सर इस पूरी चीज को टी मानेंगे, ये भाई साहब श्रीमान जी किस में चले जाएंगे, dt में चले जाएंगे, t d t integral t square by two, problem is done. तो ये थोड़ी कि सवाल को सोच का तरीका मैं बदल दूंगा, अगर मेरे मुंह से निकला है कि दो अलग अलग नेचर के फंक्शन हैं तो उसमें बाई पार्ट्स लगता है, उसमें बाई पार्ट्स लगता है, but that does not mean कि हमारा thought perception direct sir ILATE बस स्ट्रिक्टली इसको फॉलो किया और इसको फर्स्ट फंक्शन माना, ट्रिग्नोमेट्री को सेकंड फंक्शन माना और हम चालू हो गए। That is wrong, practically that is wrong. आपका सोचने का तरीका वही होना चाहिए मेरे प्यारे बच्चों जो मैंने आप लोगों को सिखाया है। अब कई बार एक अकेले फंक्शन में बाई पार्ट्स लग जाता है, ठीक है, होता वो दुकेला है बट कई बार लग जाता है एक अकेले फंक्शन में। तो मैं क्लास में लिखवाता हूं कि आप कितना ही कॉम्प्लिकेटेड मुझे लॉगरिथमिक फंक्शन दे दीजिए, वो बिना बाई पार्ट्स के नहीं हो सकता, नहीं हो सकता मतलब नहीं हो सकता, ठीक है क्या। इंटीग्रल एल एन एक्स कैसे करेंगे भाई? अच्छा एक बच्चा बोलेगा सर देखिए सर आपने सोचने का तरीका सिखाया है कि सब्स्टिट्यूशन से सोचिए। चलिए अगर अपन सब्स्टिट्यूशन सोचेंगे भी इसमें तो क्या सोचेंगे सब्स्टिट्यूशन? आप बोलोगे सर ज्यादा से ज्यादा हम एल एन एक्स की जगह हम टी रख सकते हैं, तो हमारा एक्स कितना हो गया सर? हमारा एक्स हो गया ई की पावर टी, तो हमारा dx कितना हो गया सर? हमारा dx हो गया ई की पावर t dt। अरे सर मजा आ गया, एल एन एक्स की जगह टी और डी एक्स की जगह ई की पावर टी डी टी। तो आपको फील आ चुकी है sir according to this ILATE. अच्छा, बाई पार्ट्स में फर्स्ट और सेकंड किसको मानते हैं? जिस ऑर्डर में आईलेट शब्द के लेटर्स अपीयर हो रहे हैं, that is the order of first and second function. तो आईलेट में ये ट्रिग्नोमेट्रिक है जो पहले आ रहा है, एक्सपोनेंशियल बाद में आ रहा है, तो इसको फर्स्ट और सेकंड। बट अगर कभी आईलेट फेल हो जाए, जो कि होता है, तो जिसको फर्स्ट माना है, क्योंकि सेकंड फंक्शन अगर इंटीग्रेबल है ही नहीं, तो फिर जिसको फर्स्ट माना है उसको सेकंड मानना पड़ता है, जिसको सेकंड मानना है उसको फर्स्ट, क्योंकि अगर अभी यहाँ ई की पावर टी की जगह ई की पावर टी स्क्वायर होता तो, तो आप पहले स्टेप में अटक जाते हैं ना, क्योंकि ई की पावर टी स्क्वायर का इंटीग्रल हमें मालूम नहीं है और लविंग नहीं है। वो जब वो हायर स्टडीज पे जाएंगे अपन iit फर्स्ट ईयर में, तब जाके आपको वो चीज़ सीखने को मिलेगी। तो तब बच्चों को पता लगा अभी और ये तो बाई पार्ट्स से हो रहा है, तो क्यों ना डायरेक्टली बाई पार्ट्स लगा दें एल एन एक्स में। तो जब अकेले सिंगल फंक्शन में हम बाई पार्ट्स लगाते हैं मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, तो हम वन का सहारा लेते हैं, क्योंकि you know one को हम सेकंड फंक्शन मानते हैं। वन को क्या मानते हैं? सेकंड। और जैसे ही आप बाई पार्ट्स लगाओगे, इंटीग्रल एल एन एक्स बच्चों को रटा रहता है, क्योंकि you know first function into integral of second मतलब x L N x minus integral of derivative of first into integral of second, तो direct x L N x minus x plus c. अब आप पूछोगे सर आप ये इतनी सारी भूमिका क्यों बांध रहे हो इस JEE main 2023 के सवाल के लिए? मैं फिर आपके बी-, आपके मन में ये बीज बोना चाहता हूं कि indefinite integration is all about, all about, all about, all about, all about, all about, all about thinking, and the thinking should be in a correct way. You know, first thought should be given to the substitution and the second thought should be given to the by parts, and if a problem, the problem says substitution followed by by parts. आहा, आनंद ही आ जाएगा इसका तो, कि सर पहले सब्स्टिट्यूशन लगा, हमने सवाल को हल्का किया, हमें फील तो आ रही थी बाई पार्ट्स की, बट पहले हल्का करने के बाद फिर दो अलग-अलग नेचर के फंक्शन देखेंगे और फिर हम दिख रहे हैं हमें दो अलग-अलग नेचर के फंक्शन और फिर हम बाई पार्ट्स लगाएंगे। तो चलिए अपन इस सवाल में आते हैं। जो भूमिका मुझे बांधनी थी वो भूमिका मैं बांध चुका हूं इस सवाल को बताने के लिए, और आपको आज के वीडियो में बहुत आनंद आएगा क्योंकि बहुत बहुत प्यारी प्यारी बातें जो हमने हमारे गुरु से सीखी हैं। और you know गुरु मतलब बंसल सर, जो कि इस you know, a, coaching institute के जनक, अ, के रूप में जाने जाते हैं। और maths तो खैर you know, अ, उन्होंने इस कोचिंग वर्ल्ड में जो, जो maths में योगदान कर दिया है, जो, जो टीचिंग नोट्स बना दिए हैं, जो सब टीचर्स के पास हैं यहाँ पे आज, बस बच्चों को सिर्फ उनको फॉलो करना है, चाहे बच्चा किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट में हो, बट maths के जो टीचिंग नोट्स bansalclasses में बंसल सर के द्वारा लिखे गए हैं, you know, अगर एक बच्चा उनको अंडरस्टैंडिंग के संग समझ सके तो मेरे प्यारे बच्चों, ट्रस्ट मी, you know, आप सभी लोगों के maths में नंबर बहुत अच्छे आएंगे, बहुत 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 अच्छे आएंगे। मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हमेशा रहेंगी। चलिए चालू करते हैं। तो मैंने इस सवाल को देखा और मेरे अंदर से एक आवाज आई कि यार ये एक्सपोनेंशियल और ये लॉगरिथमिक, ओ भाई ये कॉम्बिनेशन, you know, uh, ये कॉम्बिनेशन यहाँ पे प्रेजेंट है, exponential as well as logarithmic, this combination is present, exponential and logarithmic. लेकिन मैंने सोचा यार मैं डायरेक्ट बाय पार्ट्स नहीं, पहले तो मेरे को मेरे गुरु ने सिखाया है कि पहले सोचिए कि क्या ये सवाल सब्स्टिट्यूशन से हो सकता है। मैंने सोचा यार सब जगह मुझे ई की, अबे यार ई की पावर x के डेरिवेटिव में तो ई की पावर x आता है, तो पहले हल्का कर लेता हूं ना इसको। सही कह रहा हूं, टेक्निकली सही है सर, ई की पावर x, ई की पावर x, ई की पावर x का होल स्क्वायर, टेक्निकली सही है, बिल्कुल सही है। हाँ सर कहते तो आप सही रहे हो, तो अपना प्रॉब्लम स्टार्ट करें। E raised to the power x is equal to t, and therefore, and therefore, and therefore e raised to the power x dx, ये श्रीमान जी किसमें चले जाएंगे माय डियर स्टूडेंट्स, dt में। आपको अच्छा लगेगा सवाल को देखने में, that is, you know, that is required from a good student, जिसको सवाल को लिखना आता है, प्रेजेंट करना आता है, कंसंट्रेशन हाई है उसका, केयरलेस मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आज के जमाने में जो पेपर डिमांड कर रहा है वो calculation mistake you can not afford. इसलिए you know keep your head cool and you know concentration should be high. You know जब आप लाइव वर्ल्ड में हैं, अभी मैं इस सवाल में हूं, मैं कुछ नहीं सोच रहा हूं इस वक्त कि मुझे इसके बाद क्या करना है, इसके बाद मेरी कौन सी मीटिंग है, इसके बाद मुझे कहाँ जाना है, मैं कुछ भी नहीं सोच रहा हूं। मैं कहाँ क्या सोच रहा हूं, सिर्फ इस सवाल में। मुझे आप, मुझे आप लिखते हुए देखिए, मुझे आप अटेम्प्ट करते हुए देखिए सवाल को, और उस चीज को अपने अंदर बच्चों लाने की कोशिश करिए। सिर्फ कोशिश बोल रहा हूं, ठीक है, डेफिनेटली आपका फायदा होगा। तो हमने e की पावर x को t माना, तो देखिए ये e की पावर x dx, ये तो dt में जाएगा, तो मुझे एक सिंगल लॉगरिथमिक फंक्शन दिख रहा है, सिंगल लॉगरिथमिक फंक्शन दिख गया ये, और e की पावर x dx। अच्छा, कई student तो ये जब सवाल करते हैं तो बेटा इंटीग्रल तक का निशान तक नहीं बनाते हैं, तो दैट इज वेरी बैड। आप क्या कर रहे हो, इंटीग्रल का निशान बनाइए। ये, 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 ये जो सांप जैसा निशान आपको दिख रहा है, ये जो इलोंगेटेड एस दिख रहा है, एनसीईआरटी की किताब पढ़ोगे ना, पहले पेज में उस, उन, यू नो, मैथमेट-, Mathematician की फोटो दे रखी है, जिनका नाम है, जिनका नाम है, जिनका नाम है, जिनका नाम है लेबनिज, जिनका नाम है लेबनिज। तो Leibniz is a mathematician who is behind this particular chapter. You know, अब मुझे दिख गया यार, अब ये मुझे अपने टीचर की बात कही हुई बातें ध्यान में आ गई यार कि सर ने हमें सिखाया था, जो आज हम हमारे बच्चों को सिखा रहे हैं कि अकेला लॉगरिथमिक फंक्शन चाहे कितना भी कॉम्प्लिकेटेड क्यों ना हो, that has to be proceed by by parts. ठीक है, अब बस सीधे सीधे कुछ नहीं करना, वन का सहारा लेना कितना टेक्निकली कितना आसान है। और जिन बच्चों को you know integration, standard integration रटे हुए हैं, अभी मैं आपसे पूछूं कि इस, इसका इंटीग्रल क्या होता है, d x upon under, d t upon under root of t square plus a square का, तो सब लोग मुझे बता देंगे कि सर इसका इंटीग्रल होता है l n of t plus under root of t square plus a square plus a constant of integration, सब लोग बता देंगे। तो अगर इसका इंटीग्रल ये है मेरे प्यारे बच्चों, तो इसका डेरिवेटिव क्या होगा? One upon under root t square plus a square. Yes sir, beautifully done. दिख रहा है आपको कितना आसान है, देखिए आराम से फॉर्मूला लगाएं, फर्स्ट फंक्शन बहुत आराम से, एकदम कूल हेड रखते हुए, एकदम cool head, first function into integral of second, आराम से दिस थिंग, माइनस साइन घर का लगाया, थोड़ा सा गैप दिया, first function into integral of second minus integral of derivative of first, इसका डेरिवेटिव, एक अच्छा student तो डायरेक्ट लिखता है इसका डेरिवेटिव, क्योंकि उसको पता है कि इस चीज का इंटीग्रल ये है, तो इसका डेरिवेटिव, इसका ये देखो, कंपेयर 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 कंपेयर, इसका डेरिवेटिव क्या आएगा, आएगा ये, यहां पे ए का काम कौन कर रहा है बच्चों, वन कर रहा है, कर रहा है, minus integral of derivative of first function, सही लिख रहा हूं technically, into integral of second. तो बाई पार्ट्स लगाने के बाद जो इंटीग्रल ये बनता है that has to be an integrable. और अब आप बोलोगे सर आप छोड़ दो हम कर लेंगे सवाल, उसमें क्या खास बात है, क्योंकि ये तो इतिहास गवाही कि अगर नीचे किसी भी फंक्शन के ऊपर पावर लगी तो नीचे का डेरिवेटिव ऊपर लिखा होना चाहिए, अदरवाइज सवाल टेक्निकली ढंग से फ्रेम नहीं किया गया, चाहे कुछ करने के बाद वो चीज ऊपर डेरिवेटिव है, बट आना पड़ेगा। तो अब आप चाहो तो यहाँ पे टू लिख लीजिए, टू लिख लीजिए। तो I am not in a mood to finish this problem, क्योंकि आप बोल सकते हो सर छोड़ दीजिए, अब इंटीग्रल तो आते हुए दिख रहा है कि इसको हम वाई स्क्वायर मानेंगे, टी स्क्वायर प्लस वन को। Idea behind substitution is get rid of radical sign, इसको वाई स्क्वायर मानेंगे, टू टी डी टी किसमें जाएगा, टू वाई डी वाई में जाएगा, जाएगा, two t d t is two y d y, तो यहाँ टू वाई डी वाई आ जाएगा, यहाँ पे वाई आ जाएगा, वाई से वाई कट जाएगा, टू से टू कट जाएगा, इंटीग्रल डी वाई इज वाई, और हमने इसको वाई स्क्वायर माना है तो हमारा वाई क्या है, under root of t square plus one. तो इस पूरी चीज का इंटीग्रल, इस पूरी चीज का इंटीग्रल मेरे बच्चों कितना आ जाएगा, under root of t square. और अगर मैंने गलत लिखा है तो इसको डिफ्रेंशिएट करिए ना, one upon twice is into two t, यही मिलेगा ना, टी अपॉन दिस मिलेगा, यस सर मिलेगा। तो मेरा जो फाइनल आंसर आई का जो मुझे इनडेफिनेट के फॉर्म में दिख रहा है वो ये दिख रहा है, देखिए t multiplied by L N of t plus under root of t square plus one minus under root of t square plus one plus c. अब इसी सवाल को इधर JEE main 2023 में इसको डेफिनेट इंटीग्रल में कन्वर्ट कर दिया। अब तो लिमिट्स रखनी और लिमिट्स आप चाहो तो, लेकिन रिवर्स गियर लगा के नहीं, डेफिनेट इंटीग्रल की ब्यूटी है कि हर स्टेप में जब आप ये सब्स्टिट्यूशन करते हो तो लिमिट्स चेंज होती चली जाती हैं।
सो आई होप आप लोग को आज का जो मैंने ये सेशन लिया है इसमें बहुत आनंद आया होगा और ऐसे कई अनेक कंसेप्ट लेके मैं आपके सामने आऊँगा और आशा करता हूँ कि आगे कुछ थ्योरी का एक ऐसा मेजर पार्ट, एक सब आर्टिकल लेके आऊँगा। आप अपने कमेंट बॉक्स में लिखिए कि आप एक कौन सा सब आर्टिकल हैं जो आप पढ़ना चाहते हैं मुझसे। Any, any, any topic out of 35 और 37 complete chapters of maths की सर इस सब आर्टिकल में हमें फील नहीं आती, whether it is a topic of probability और परम्यूटेशन और कॉम्प्लेक्स नंबर और vector three D, any damn topic you से, यू नो। और मेरा ऐसा विश्वास है कि मैं मेरे बच्चों को इतना प्यार से, इतना दी-, मतलब आपको आनंद आ जाएगा बेटा, क्योंकि जब मैं एंजॉय करता हूँ, क्योंकि ऐसा हमें बंसल सर कहते थे कि यार मुझे प्लेजर आना चाहिए टीचिंग में, and if a teacher is enjoying while teaching तो उसके स्टूडेंट्स तो एंजॉय करेंगे ही करेंगे ना, बिल्कुल करेंगे। तो आज का मैं सेशन यहीं पे एंड करता हूँ और जाते जाते आपको यू नो एक टिप जरूर देके जाऊंगा जो मैं नई चीज़ चालू कर रहा हूँ अपने लेक्चर में, ठीक है बेटा। हमारे शास्त्रों में लिखा है, you know, don't kill your time, time is a living thing, time is a living thing. एक समय हमारे जीवन का एक ऐसा प्रेशियस गिफ्ट है कि अगर आपने अपना समय किसी को दे दिया तो आप चाह के भी वो गिफ्ट उससे नहीं ले सकते। आज मैं अपना समय आपको दे रहा हूं, इसकी इंपॉर्टेंस समझिए और अपना समय बिल्कुल बर्बाद मत करिए। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, सेफ रहिए, एंजॉय करिए, ठहाके की हंसी हंसे, यू नो, जितना आप हंसते हैं, यू नो, हमें, हाँ, हमें योग में सिखाया गया यू नो साउंडलेस हंसी। जैसे कई बार मैं क्लास में पढ़ाते पढ़ाते बच्चों से बोलता हूँ कि बिना आवाज की हंसी हंस के दिखाओ, नहीं हंस पाते बच्चे, नहीं हंस पाते बिना आवाज की हंसी। यू नो कैसे मैं ना, मैं आपको एक, आपको बताता हूँ, आप, आप हंसेंगे जरूर अगर आप उस हंसी को सुनेंगे कि बिना आवाज की हंसी सर, यू नो कैसे, you know all kinds of stress release हो जाता है, बहुत आनंद आता है। आपको समझ में नहीं आया ये, यू नो, ये इधर से यहां से कि बिना आवाज की हंसी हंसने का एक अलग आनंद है। तो thank you all of you my dear students. I hope आपने आज का लेक्चर से बहुत कुछ सीखा होगा। ऐसे अनेक लेक्चर्स, ऐसे अनेक वीडियोस मैं आप लोगों के लिए लेके आऊंगा। तब तक के लिए good bye, thank you all of you, Radhe Radhe, जय श्री कृष्ण।